हेलो स्टूडेंट्स, तो आइए आज स्टार्ट करते हैं आपका exercise 13.2। Exercise 13.2 for chapter surface areas and volumes, और इसके सभी फार्मूले हमने इससे पहले एक्सरसाइज में डिस्कस कर दिए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। यहाँ पर जो क्वेश्चन दिए गए हैं वे कॉम्बिनेशन ऑफ सॉलिड के वॉल्यूम के लिए क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन को कैसे परफॉर्म करेंगे। यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिखा रहा हूँ मैं आपको। यहाँ पर दिया गया है a solid in shape of the cone standing on a hemisphere with both their radii being equal to 1 centimetre and height of the cone is equal to its radius, यानी कि वो भी आपका 1 सेंटीमीटर है। Find the volume of the solid in terms of pi. तो एक कोन है जो एक हेमिस्फीयर के ऊपर खड़ा है, ये आपकी शेप है सॉलिड की। और फिर उन्होंने बोला है कि हाइट ऑफ कोन, जो हाइट ऑफ कोन है h इक्वल टू आर है और r equal to 1 centimetre, यानी कि h equal to r equal to 1 centimetre. अब इसके बाद देखिए उन्होंने बोला सॉलिड का वॉल्यूम बताओ। तो volume of conical portion of solid कितना हो जाएगा, one by three pi r square h, ये फॉर्मूला होता है, that is one by three pi one का स्क्वायर इंटू एच, और एच की वैल्यू भी 1 है यहाँ पर, तो ये हो गया आपका वन बाई थ्री पाई इतने सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि आपकी रेडियस और हाइट सेंटीमीटर में है। अब वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेरिकल पोर्शन ये कितना हो जाएगा, two by three pi r cube, तो ये होगा two by three pi into one का cube, that is two by three pi. Therefore इतने सेंटीमीटर क्यूब हुआ यहाँ पर। Therefore volume, total volume of solid so formed equal to one by three pi plus two by three pi centimetre cube. कितना होगा भाई, पाई कॉमन ले लेता हूँ, one by three plus two by three centimetre cube, और ये हो जाएगा आपका pi into three by three, जो कि कैंसिल होके 1 हो जाएगा। तो आप लिख सकते हैं आंसर पाई सेंटीमीटर क्यूब। तो ये आपका पहला क्वेश्चन था। अभी हम सेकंड क्वेश्चन देख रहे हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है स्टूडेंट। यदि हम डिग आउट करेंगे तो वॉल्यूम कम हो जाएगा, यदि ऐड करेंगे तो वॉल्यूम कंबाइन होकर बढ़ जाएगा। देखिए यहाँ पर, अ, Rachel, an engineering student, was asked to make a model shaped like a cylinder with two cones attached at, uh, its two end by using a thin aluminum sheet. The diameter of model is 3 centimeter and the length is 12. Okay, if, uh, each cone has a height of, uh, 2 centimeter, find the volume of air contained in the model that Rachel made. Assume that outer and inner dimension of the model to be nearly same. तो अभी यहाँ पर देखो जो मॉडल की शेप दी है उन्होंने वो है एक सिलेंडर, और सिलेंडर के साथ में दिखाया हुआ है दोनों तरफ यहाँ पर कोन दिए गए हैं, इधर भी और इधर भी ऐसा मॉडल बनाया है। और उन्होंने बोला है यहाँ पर कि ये जो हाइट है ये 2 सेंटीमीटर है, इधर भी आपकी 2 सेंटीमीटर है। इसे हम अभी निकालेंगे क्योंकि हमें टोटल लेंथ ऑफ मॉडल दे रखी है 12 सेंटीमीटर और डायमीटर दिया हुआ है 3 सेंटीमीटर। तो जो रेडियस हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी थ्री बाई टू। यहाँ भी जो रेडियस है ये आपकी थ्री बाई टू और यहाँ पर 12 माइनस टू माइनस टू ये 8 हो जाएगा, 8 सेंटीमीटर। तो ये समझ में आया होगा आपको अच्छी तरह। और अभी हमें इसका वॉल्यूम निकालना है, तो देखिए वॉल्यूम आएगा, अ, total volume equal to V one plus V two plus V three. ये ऐसे करता हूँ, वी वन पहले लेता हूँ, V one plus V two plus V three. मैंने आपको फिगर में दिखाया V one plus V two plus V three. V one क्या है, सिलेंड्रिकल पोर्शन का, V two and V three conical. तो देखें यहाँ पर वी वन की वैल्यू क्या है, पाई आर स्क्वायर एच। एच किसका, एच वन। एच वन क्या है, ये वाली एच वन, और ये एच टू और ये एच थ्री। तो फिर इसके लिए pi R square H two, one by three pi R square, फिर फिर आएगा one by three pi R square H three. तो यहाँ पर देखो पाई आर स्क्वायर तो कॉमन हो गया, फिर H one plus H two by three plus H three by three. तो ये होगा आपका पाई आर स्क्वायर वैल्यू रख देता हूँ यहाँ पर, वैल्यू पाई की ट्वेंटी टू बाई सेवन लेंगे, अदरवाइज यदि नहीं दिया तो, और इन्होंने यहाँ पे दिया नहीं है तो ट्वेंटी टू बाई सेवन ही यूज करेंगे। तो twenty two by seven into R की वैल्यू कितनी थी आपकी, three by two into three by two, और एच वन की वैल्यू देखो that is eight plus H two by three यानी कि टू बाई थ्री, फिर H three by three, H three की वैल्यू भी टू है, टू बाई थ्री, तो ये हो जाएगा आपका twenty two by seven into three by two into three by two plus, और ये होगा आपका four, two by three, two by three, four by three, और थ्री इस तरह दिखा सकते हैं आप लोग, एट प्लस फोर बाई थ्री, और ये बनेगा twenty two by seven into three by two into three by two into, और यहाँ आने वाला है आपका थ्री एट जा twenty four, twenty four and a four, twenty eight by three. तो देखिए ये हो जाएगा सेवन फोर जा four, four three three cancel and two two जा फोर, यहाँ से कट जाएगा, यह आया आपका twenty two into three that's equal to sixty six centimetre cube. तो आपको पता है जो वॉल्यूम है, therefore volume of air contain, volume of air contained in the model कितना हो जाएगा भाई, देखो ये हो जाएगा सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर क्यूब जो उसका वॉल्यूम है, क्योंकि उन्होंने बोला कि आउटर इनर वॉल्यूम में कोई फर्क नहीं आएगा, डायमेंशन सेम लेना है। अभी हम लोग थर्ड क्वेश्चन देख रहे हैं। Gulab jamun, a gulab jamun contain sugar syrup up to about thirty percent of its volume. Find approximately how much syrup would be found in 45 gulab jamuns, each shaped like cylinder with two hemispherical ends, with length 5 centimeter and diameter 2.8. Uh, okay, diameter मैंने सोचा रेडियस, रेडियस होगी तो ज़्यादा हो जाएगी, डायमीटर है तो रेडियस 1.4 हो जाएगी। तो अभी गुलाब जामुन आपको बताया गया है। आइए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 3 काफ़ी रस भरा क्वेश्चन है गुलाब जामुन के लिए आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। अब यदि किसी को पूरी तरह से गुलाब जामुन याद आ गया तो उसकी कैलकुलेशन गलत ना हो जाए, थोड़ा संभल के चलना है। यहाँ पर जो इसकी लेंथ दी है वो 5 सेंटीमीटर है गुलाब जामुन की। बना कैसे है भाई, यहाँ पर 2.8 डायमीटर है, यदि डायमीटर इसका 2.8 सेंटीमीटर है तो इसका मतलब रेडियस कितनी हो जाएगी, डायमीटर बाई 2, 2.8 अपॉन 2 बोले तो 1.4 सेंटीमीटर। तो ये रेडियस हो गया, यहाँ भी आपका ये रेडियस है। और मैं आपको बता दूँ ये भी रेडियस ही होगा, हेमिस्फेरिकल है तो। अब ये कितना है 1.4, यहाँ से यहाँ तक का, यहाँ से यहाँ तक का भी 1.4, टोटल कितना है 5, 5 में से 2.8, 1.4 प्लस 1.4, 2.8 आप कम कर दीजिए तो यहाँ कितना बचेगा आपका, ये 2.2 बचा। तो अभी आप देखिए इसका हम वॉल्यूम निकाल रहे हैं, तो वॉल्यूम ऑफ वन गुलाब जामुन कितना होगा भाई, ये होगा वी वन, इसका नाम देता हूँ वी टू इसको, वी थ्री इसको, यानी जो स्फेरिकल पोर्शन है वो वी वन और V two and V three दोनों हेमिस्फेरिकल एंड के लिए। तो V one plus V two plus V three figure से देख सकते हैं। तो ये होगा आपका वी वन के लिए pi r square H one, ये आपका एच वन हो जाएगा, यहाँ पे H two, H two H three radius ही है तो फिर एच ही कह के छोड़ सकते हो, एच टू पॉइंट टू है, एच प्लस और वी टू में two by three pi r cube, फिर two by three pi r cube. तो पाई की value twenty two by seven, pi तो मैं कॉमन ही ले लेता हूँ, आर भी कॉमन ले लेंगे तो पाई आर स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, यहाँ पर एच आएगा, यहाँ पे टू आर बाई थ्री और यहाँ भी two r by three, pi r square और ये हो जाएगा h plus four r by three. चलो वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं, twenty two by seven into r की वैल्यू, अभी रुकिए रुकिए, कितने गुलाब जामुन है, गुलाब जामुन है हमारे 45, therefore volume of 45 such gulab jamun equal to 45 pi r square, 45 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 45 pi r square h plus four r by three. यहाँ तक भी समझ में आ गया होगा आपको। ऐसा करने से फ़ायदा ये होता है कि यदि यहाँ पे कोई स्टेप में आपकी मिस्टेक हो गई एग्जाम में तो वो आगे नहीं बढ़ेगी। तो हम पहले पूरे को सोल्व करना है, लास्ट में आप जब कैलकुलेशन करेंगे तो यदि कहीं बाई मिस्टेक आपसे मिस्टेक हो भी गई एग्जाम में, इसको अपनी प्रैक्टिस में रखो, तो वहाँ पर आपके ज़्यादा मार्क्स रिड्यूस नहीं होंगे। बट यदि बीच में आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक होगी, उसको फिर आगे बढ़ा रहे हैं, तो फिर आगे के स्टेप आपके वॉइड हो जाएंगे और वहाँ पर मार्क्स नहीं मिलेंगे। उसने बोला each shape like cylinder of two hemisphere, ये तो हमें बता दिया है। उन्होंने बोला थर्टी परसेंट सिरप जो है इसका हमें एब्जॉर्ब करती है ये गुलाब जामुन, तो देयरफॉर अमाउंट या वॉल्यूम ऑफ सिरप एब्जॉर्ब्ड, उसने बोला होगा find approximately how much syrup absorbed, तो volume of syrup absorbed by 45 gulab jamun equal to कितना हो जाएगा, ये होगा 30% ऑफ इट्स वॉल्यूम। 45 का कितना वॉल्यूम था, into 45 pi r square into h plus four r by three. ये आपका कॉन्सेप्ट ऑफ क्वेश्चन हुआ टोटल। और अब हम कैलकुलेशन पार्ट पे आ जाते हैं। आइए देखिए, 30% into 45 pi twenty two by seven into r square. R की वैल्यू कितनी आई थी यहाँ पर, देखिए यहाँ पर दिया उन्होंने 1.4 आपका आर हो जाएगा क्योंकि डायमीटर है 2.8, तो 1.4, 1.4 by 1.4 into 1.4, 1.4 into 1.4 R square हो गया। अब ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं, एच की वैल्यू कितनी है 2.2 plus four r by three, four into one point four divided by three. क्या क्या कैंसिल हो सकता है आप यहाँ देखिए, 1.4 को मैं 14 बाई टेन लिख देता हूँ, इसको भी मैं 14 बाई टेन लिख लेता हूँ। अब यहाँ देखिए एक जीरो तो यहाँ से कट जाती है, और अभी इसके बाद टू जा फाइव टू जा एंड फाइव नाइन जा, इस टू से यहाँ काट के आप 11 कर सकते हैं, और अभी सेवन टू जा ये कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर इसको 2 से 5 जा नहीं काटे करेंगे, कट, कट नहीं करेंगे क्योंकि 100 के साथ कैलकुलेशन आसान जाएगी। तो ये ऊपर 99, देखो यहाँ पर इलेवन नाइन जा नाइन्टी नाइन इंटू टू, तो 99 इंटू टू डिवाइडेड बाई कितना होगा यहाँ पर नीचे 100, बल्कि यहाँ पर 3 भी है, टू थ्री जा सिक्स कर देता हूँ इंटू सिक्स और डिवाइडेड बाई 100, नीचे आपका सिर्फ 100 बचा, बाकी सब कैंसिल आउट हो जाता है, यहाँ ध्यान रख के चलेंगे। इंटू ऊपर हमारा 14 बचा, और इसके बाद अंदर देखिए अब यह 2.2 प्लस 2.2 प्लस, अब देखिए यहाँ पे देखिए 14 फोर जा, तो ये आपका 56 5.6 डिवाइडेड बाई 3। अब यहाँ पर देखिए इसे जब हम कैंसिल करेंगे तो 3 वन जा 3, अब यहाँ पे कितना बचा 2, 26 हो जाता है, 3 नाइन जा 3 एट जा यदि मैं लूँ तो 24 हो जाएगा, और इसके बाद आपका 2 बचता है, 3 सिक्स जा, इस तरह से आ गया 8 6 6 करके। तो ये वैल्यू हो जाएगी आपकी 99 into six divided by into fourteen divided by hundred, और जो अंदर मल्टीप्लाई का वैल्यू आएगी ये आएगी आपकी 2.2, यानी 6 0 6 0, ये 2.20 करके हम ऐड कर सकते हैं, तो ये कितना हो जाएगा 6 होगा, यहाँ पे 2 और 8 0 हो जाएगा 10 होकर, और ये आपका 2 एंड 1 3 एंड 1 4 हो जाएगा, तो ये 4.06। तो अब हम इस सारे को मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 4.06 को मैं किससे मल्टीप्लाई करूँ, six into fourteen into ninety nine, तो एट्टी फोर हो जाएगा इन दोनों को मल्टीप्लाई करके, और नाइन्टी नाइन इंटू एटी फोर क्या आएगा देखो, ये आ जाएगा नाइन फोर जा थर्टी सिक्स एंड नाइन एट जा सेवेंटी टू, तो सेवेंटी फाइव हो गया। और फिर से आपका सेवन फाइव सिक्स दोनों को ऐड कर लीजिए, सिक्स हो गया, ये इलेवन हो गया, यहाँ पर एट फाइव थर्टीन हुआ, थर्टीन और ये एट। अभी हमारा कहाँ तक का आ गया नाइन्टी नाइन, ये ब्रैकेट के बाहर वाला नॉर्मल हमारा न्यूमरेटर चला गया। अब इसके बाद फोर पॉइंट जीरो सिक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूँ इसको, तो सिक्स सिक्स जा, ये जो फोर पॉइंट सिक्स सिक्स है इसको सिक्स सेवन कर दूँ क्योंकि ये सिक्स सिक्स ऐसे आएगा, तो यहाँ पर हम सेवन ले लेंगे और अच्छी कैलकुलेशन क्योंकि अप्रोक्सीमेट में आंसर आएगा यहाँ पर। तो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, अभी आपका कैरी ऑन आप फोर, और सेवन वन जा सेवन फोर इलेवन, अभी आपका वन हो गया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ये ट्वेंटी टू, कैरी ऑन टू हो गया, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स और ये फिफ्टी एट हो जाएगा। अभी यहाँ पर जीरो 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 जीरो, ये जीरो के साथ चला गया। अभी फोर से लीजिए, फोर हमारा ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर और फोर वन जा फोर, यहाँ पे फोर एंड टू सिक्स आ जाएगा, फोर थ्री जा twelve, carry on one and four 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 eight जा twenty four, thirty two, four eight जा थर्टी टू और ये थर्टी थ्री हो जाएगा। टू इधर हमारा वन है और इधर सिक्स हो जाएगा, यहाँ आपका फोर्टीन, फोर्टीन और ये आपका एट, यहाँ थ्री और थ्री, तो देखो ये बनता है आपका थ्री थ्री एट, यहाँ लिख दूँ three three eight four six one two, four six one two divided by hundred, और यहाँ पर दो पॉइंट के बाद डेसिमल था, दो पॉइंट के बाद डेसिमल है, तो three three eight point four six मैं कर देता हूँ इसको, three three eight four six point one two, और हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा three three eight point four six one two, ये आपका इतने सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम आया। तो इतना सिर्फ जो है आपका ये गिवन नंबर ऑफ गुलाब जामुन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। आइए अभी क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ क्वेश्चन। यहाँ दिया है आपको a pen stand made of wood is in shape of a cuboid with four conical depression to hold pens. The dimension of cuboid is 15 by 10 by 3.5 centimeter. The radius of each of the depression is 0.5 centimeter and depth is 1.4 centimeter. Find the volume of wood in the entire stand. Okay, यहाँ देखिए, यहाँ पर टोटल क्यूबॉइड का जो वॉल्यूम होगा उसमें से हम लोग जो कोनिकल डिप्रेशन है उसमें कट किए हैं तो फोर ऐसे डिप्रेशन का वॉल्यूम सब्ट्रैक्ट कर देंगे और जो बाकी बचा वो आपका नेट वॉल्यूम आ जाएगा। तो देखिए कॉन्सेप्ट आपके पास है, सिर्फ कैलकुलेशन पार्ट है, देख लेते हैं। अभी तक की प्रॉब्लम है, हम वॉल्यूम ऐड करके निकाल रहे थे, यहाँ पर उन्होंने सब्ट्रैक्ट करने की प्रॉब्लम दी है। कुछ इस तरह से पेन स्टैंड दिया हुआ देखो, इस तरह से दिया हुआ है, और यहाँ पर ये कोनिकल फोर डिप्रेशन है इसके अंदर से, ये नीचे के वाले दिखाई नहीं है, इस तरह से अंदर खुदे हुए हैं ये, इस तरह से अंदर को ये खुदा हुआ पोर्शन दिखाया नहीं है। तो हम पहले निकालें यहाँ पर, it is actually question number 4, volume of cuboid कितना है, तो सेंटीमीटर में दिया है उन्होंने, और ये दिया है आपको 15 बाई 10 बाई 3.5, तो 3.5 को 10 से मल्टीप्लाई कर दो, 15 इंटू 35। अब 15 5 जा 75, 7 कैरी ऑन हुआ, अब 15 3 जा 45, अब 45 एंड 7 52 हुआ, इतना सेंटीमीटर क्यूब। अब वॉल्यूम ऑफ 4 कोनिकल डिप्रेशन बोला उन्होंने, यस, 4 कोनिकल डिप्रेशन वो कितना होगा, 4 time of volume of 1 conical depression कितना है, 1 by three pi r square h formula होता है, that equal to 4 by three pi twenty two by seven R की वैल्यू यहाँ पर दिया है, रेडियस दिया है point five, zero point five into zero point five, और जो हाइट यानी डेप्थ दी है वो 1.4 सेंटीमीटर। तो देखिए कितना होगा यहाँ पर, ये four by three into twenty two by seven into ये पॉइंट फाइव है, तो इसको मैं वन बाई टू लिख देता हूँ क्योंकि पॉइंट फाइव बाई नीचे जब फाइव बाई टेन लिख सकते हैं इसको, तो five by ten point five को इसे भी आप फाइव बाई टेन लिखें और इसी अब जगह हमारा फोर्टीन बाई टेन, और यहाँ पर वन बाई टू हो गया, ये आपका वन बाई टू हो गया। और इधर देखिए अभी आप लोग टू टू जा फोर से फोर कट जाएगा, इधर सेवन टू जा फोर्टीन कैंसिल हो जाएगा, तो ये होता है आपका one by three into twenty two, और ऊपर और क्या बचा आपका टू, और नीचे आपका बचता है टेन, ये टेन बचा, यहाँ पे टू बचा, और यहाँ पे आपका ये आता है आपका, ये तो कैंसिल ही हो गया, five and five, five by two, ये तो अच्छा फाइव बाई टू तो यहाँ चला गया, टू टू आपका फोर चला गया, ठीक है। तो ट्वेंटी टू इंटू टू तो ऊपर बचा और थ्री और टेन नीचे बचा, तो ये हो जाएगा आपका forty four by thirty, forty four by thirty. अब आपको निकालना है देयरफॉर वॉल्यूम ऑफ वुड बोला होगा यहाँ पर उन्होंने, find the volume of wood in entire stand, volume of wood in the stand so made कितना होगा भाई, ये होगा आपका देखिए V one minus V two, तो V one minus V two. अब वी वन कितना है, वी वन था आपका फाइव ट्वेंटी फाइव माइनस, और ये है आपका फोर्टी फोर बाई थर्टी। तो चलिए सोल्व करते हैं, ये हम कर लेते हैं फोर पॉइंट फोर कर देता हूँ मैं इसको, फोर पॉइंट फोर बाई थ्री कर देता हूँ इसको मैं, फोर पॉइंट फोर बाई थ्री, आगे कैलकुलेशन का आसान हो जाएगा। और इसको मैं मल्टीप्लाई करता हूँ यहाँ पर, तो थ्री फाइव या फिफ्टीन, थ्री टू या सिक्स सेवन हो जाएगा, और थ्री फाइव या fifteen minus four point four divided by, और इधर आ जाएगा आपका थ्री, तो ये होगा one five seven, one five seven five, four point four लेंगे तो ये आएगा one five seven point zero point, यदि मैं जीरो लगा दूँ यहाँ पर तो ये आपका सिक्स हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये seven, one five zero point six divided by three. और इस तरह से आप देखेंगे यहाँ पर तो कितना लेंगे इसको, यदि मैं थ्री से ले लूँ तो, तो थ्री फाइव या फिफ्टीन, इधर देखें अभी आगे ये आपका थ्री टू जा सिक्स, और ये आपका टेन हो गया, थ्री थ्री जा नाइन, अब सिक्सटीन हो गया, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और थ्री टू थ्री थ्री जा, तो five twenty three point five three centimetre cube, ये आपका वॉल्यूम ऑफ वुड आ जाएगा। तो स्टूडेंट ये आपका फोर्थ क्वेश्चन था, अभी हम फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे। A vessel in form of an inverted cone, देखिए जो जनरल हम लोग कोन बनाते हैं वो ऐसे है, इसका इन्वर्टेड करूंगा तो क्या हो जाएगा, ऐसे। तो इन्वर्टेड कोन है, यानी जैसे आपकी जो आइसक्रीम का कोन होता है उस तरह से आप हाथ में पकड़ते हैं, वो इन्वर्टेड होता है। फिर बोला Its height is 8 centimeter, radius is radius of the top which open is 5. It is filled with water up to the brim. तो देखिए प्रॉब्लम को डिस्कस करते हुए बनाएंगे, ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। इन्वर्टेड कॉन यहाँ तक था, और इसके डायमेंशन जो दी है मैं इस पर लिख लेता हूँ। ये दिया है आपको हाइट 8, जो हाइट है वो 8 सेंटीमीटर है, और जो रेडियस ऑफ द टॉप ये आपको दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर, ये ओपन बोला उसने, और उन्होंने बोला कि इसको पानी से भरा हुआ है, वाटर से अप टू द ब्रिम, यानी एकदम लबालब, इसमें एक बूंद भी एक्स्ट्रा पानी नहीं आ सकता, इस तरह भरा हुआ है, that is called up to the brim. तो पूरा भरा हुआ है ये। अब इसके आगे क्या बोला ध्यान से देखो। अभी उन्होंने बोला है when lead shot each of which is a sphere of radius 0.5 centimeter are dropped into the vessel, one fourth of the water flows out. Find number of lead shot dropped in the vessel. Okay, यहाँ पे मैं छोटे-छोटे लेड शॉट डालता जा रहा हूँ, ठीक है भाई। और ये इसमें जब मैं डाल रहा हूँ, मानो एन शॉट्स हैं, एन शॉट्स हमने इसके अंदर डाले, ठीक है। Let n shots are drop, okay. अब आप यह देखिए, जो इनको डालूंगा, जब मैंने एन शॉट डाले तो वॉल्यूम ऑफ वन शॉट कितना, volume of one shot lead shot, तो ये हो जाएगा आपका one by three pi r square h. ये तो आपका कोन वाला लिख दिया मैंने, वन बाई थ्री नहीं, ये आपका होगा four by three pi r cube, और ये होगा फोर बाई थ्री पाई, और ये इसका जो आर दिया है ये पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का मतलब कितना हुआ, जीरो पॉइंट फाइव, नीचे वन लिखेंगे, डेसिमल हटाओ जीरो, यहाँ पे आपका वन बाई टू हो जाएगा ये, उसका क्यूब है यानी फोर बाई थ्री पाई और one by two, one by two, one by two आप तीन बार लिखें, टू टू ये तो फोर कट गया, और ये हो गया आपका पाई बाई सिक्स, कितना centimetre cube. Therefore volume of n shots, n lead shot का कितना होगा, n time of pi by six. According to question, volume of n shots is equal to one fourth volume of cone, क्योंकि इतना जितना इसने वॉल्यूम डिस्प्लेस किया पानी का वो इससे बाहर निकल जाएगा, तो वो है आपका वन फोर्थ।
of volume of cone, इतना पानी हमारा बाहर निकल जाता है। तो दैट्स कि वो जो वॉल्यूम है ये इनके वॉल्यूम के बराबर होना चाहिए। जिसे ये जो लेड शॉट अंदर गए वाटर बाहर आया, तो अमाउंट शुड बी सेम, क्योंकि जो वो एक लेड शॉट है वो अपने वॉल्यूम के बराबर वाटर डिस्प्लेस करेगा। तो it will equal to one by four, और वॉल्यूम ऑफ कोन कितना है पाई, और इसका रेडियस कितना है कोन का five pi r square into h, और एच कितना है इसके लिए eight, that's equal to implies यहाँ पे क्या लेंगे वॉल्यूम ऑफ एन शॉट कितना है, ये आपका n time pi by six equal to one by four pi और फोर फाइव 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 या twenty five into eight, pi cancel हो जाएगा, यहाँ से आपको एन की वैल्यू मिल जाएगी, एन इक्वल टू इस सिक्स को हम राइट साइड ले जाएंगे तो न्यूमरेटर में चला जाएगा, six by four into twenty five into eight, तो कितना बनता है n pi by six pi r cube four by three pi r cube, ठीक है यहाँ पर चला गया। और यहाँ पर कितना है, ये था वन फोर्थ वॉल्यूम, ये पाई आर स्क्वायर एच था, ये four by one by three pi r square h होता है। यहाँ पे देखो वॉल्यूम ऑफ कोन जो है ये आपका one by three pi r square है, तो यहाँ पे अभी वन बाई फोर और वन के साथ में वन बाई थ्री भी आएगा, वन बाई फोर के साथ वन बाई थ्री भी एक यहाँ पर फैक्टर आएगा, तो ये कितना हो जाएगा डिवाइडेड बाई फोर थ्री जा ट्वेल्व, और यदि ये ट्वेल्व है तो ये सिक्स टू जा ट्वेल्व, और टू से कट करेंगे तो ये फोर जा, और ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, देयरफॉर एन की वैल्यू कितनी आ गई hundred, therefore number of shot जो उसके अंदर डाले गए वो कितने हैं हंड्रेड। तो स्टूडेंट ये आपका क्वेश्चन हुआ। यहाँ ध्यान रखें कि जो इसका वॉल्यूम होता है वो कितना होता है one by three pi r square h, और इसका वन फोर्थ, इसका वन फोर्थ वॉल्यूम जो है वो बाहर गया, समझ में आया होगा। तो इसका वन फोर्थ यानी कि one fourth of one by three pi r square h ये बाहर गया। तो स्टूडेंट ये था आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, और अभी हम सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं। और सिक्स्थ क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है यहाँ पर the solid iron pole consist of a cylinder of height 220 centimeter and base diameter 24 centimeter, which is surmounted by another cylinder of height 60 centimeter and radius 8 centimeter. Find the mass of the pole given that 1 centimeter cube of iron has approximately 8 gram mass. और ध्यान रहे यहाँ पर देखो ब्रैकेट में दिया है पाई की वैल्यू 3.14 यूज करनी है। तो it is your question number 6, और आइए फिगर से समझते हैं क्या दिया गया है क्वेश्चन में।
जनरली जो इलेक्ट्रिक पोल होते हैं वे ऐसे ही होते हैं, आप देखिए, बट वे होलो होते हैं। यहाँ पर इसको सॉलिड मेंशन किया गया है, उसकी शेप में, इलेक्ट्रिक पोल की शेप में ही सॉलिड है, और इसको इलेक्ट्रिक पोल से उन्होंने पुकारा है। तो आइए समझते हैं इसको। यहाँ पर एक पोल है जो इस शेप में है, ठीक है, और यहाँ पर उन्होंने बोला है कि जो कैपिटल आर है इसका रेडियस, इसका मान लेता हूँ मैं स्मॉल आर है, और इसकी हाइट एच वन है, कैपिटल एच दे देता हूँ, एक दूसरे के साथ एसोसिएट करने के लिए आसानी रहेगी, और ये एच स्मॉल एच है। अब क्वेश्चन में देखिए क्या दिया आपको, solid iron pole consist of the cylinder of height 220 centimetre and base 20, base diameter 24। तो ये जो आपको दिया है, ये दिया है आपको 220 सेंटीमीटर, और ये रेडियस दिया है आपको कितना, 24 बाई 2, 12 सेंटीमीटर, क्योंकि आपको डायमीटर दिया हुआ है 24 centimetre, which is surmounted by another cylinder. अब इसकी बात कर रहा है वो, ऑफ हाइट 60 सेंटीमीटर, ये आपको 60 सेंटीमीटर दिया है, एंड, uh, डायमीटर दिया है, रेडियस दिया है ऊपर, नीचे वाले के लिए डायमीटर दिया तो ऊपर रेडियस दिया 8 सेंटीमीटर, ये आपको दिया है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। Find the mass of the pole, 1 centimetre cube equal to 8 gram. तो पहले मैं इसका वॉल्यूम निकाल लूँ, तो मानो इसका वॉल्यूम we one, इसका वॉल्यूम we to, तो वॉल्यूम ऑफ आयरन, आयरन के लिए मेंशन किया है शायद ना, हाँ, used in the pole, pole में कितना आयरन लगा है, that's equal to V one plus V two, यानी ये हो जाएगा pi R square H plus pi R square H, pi तो कॉमन हो गया दोनों में, और ये होगा आर स्क्वायर बोले तो 12 का स्क्वायर इंटू 220 प्लस और ऊपर 68, 8 का स्क्वायर इंटू 60। क्या क्या कॉमन निकाल सकते हैं यहाँ देखो जरा, तो इसको मैं यहाँ पर 12 इंटू 12 लिख देता हूँ, इसको यहाँ पर 8 इंटू 8 लिख देता हूँ, तो पाई कॉमन आ जाएगा, और यहाँ पर 12 12 144 हो जाएगा, 144, और ये आपका 8 8 जा 64 हो जाएगा। दोनों में 16 कॉमन ले लेता हूँ, तो 16 9 जा चला जाएगा, और यहाँ पर ये 16 9 जा हो जाएगा और ये 16 4 जा हो जाएगा। इन दोनों में से भी मैं 20 कॉमन ले लेता हूँ, तो यदि यहाँ से 20 कॉमन ले लिया तो ये आपका 11 हो जाएगा और ये आपका 3 हो जाएगा, तो 9 इंटू इलेवन तो यहाँ बच जाएगा, और यहाँ पे आपका 4 इंटू थ्री बच जाएगा। आपकी समझ में आ रहा होगा मेरे ख्याल से। तो यहाँ पर पाई की वैल्यू कितनी दी है इन्होंने, three point one four, three point one four into sixteen into twenty और ये नाइन्टी नाइन और यहाँ पर कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो three point one four into sixteen into twenty into और ये ऐड कर दीजिए, ये वन हो गया। जब इसमें आप ट्वेल्व ऐड करोगे तो ये वन हो जाएगा इलेवन और ये टेन और ये भी आपका इलेवन ही हो गया। तो अभी देखिए यहाँ पर वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगा three point one four into sixteen into और ये हो जाएगा टू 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 जीरो। तो इतना हुआ हमारा सेंटीमीटर क्यूब। अब उसका मास देख लेते हैं। तो मास इक्वल टू क्या होता है, mass equal to volume into density. अब जो मास पर यूनिट वॉल्यूम दिया हुआ है उसने, डेंसिटी वन सेंटीमीटर क्यूब का मास दिया हुआ ना, पर सेंटीमीटर क्यूब मास एट ग्राम, तो ये आपकी डेंसिटी हो जाएगी एट ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और वॉल्यूम कितना है आपका, ये है आपका three point one four into sixteen into two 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 zero centimetre cube. Centimetre cube हट जाएगा तो ये आपका ग्राम में आया, यानी three point one four into sixteen into triple two zero और इंटू एट, इतने ग्राम आ गया। और अब इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो थ्री पॉइंट वन फोर जो आता है इसको मैं पहले सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, बल्कि मैं कहूँगा सिक्सटीन एट जा कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी एट। तो three point one four into one twenty eight into two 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 zero इतने ग्राम हो जाएगा। और यदि मैं इसको मल्टीप्लाई कर लूँ यहाँ पर तो one two eight three one four, तो थ्री वन फोर ऊपर ही लिखता हूँ, आसान पड़ेगा। एट फोर जा थर्टी टू, एट वन जा एट, एट एंड थ्री इलेवन और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ये ट्वेंटी फाइव हो गया। अब टू से करेंगे तो टू एट हो जाएगा, यहाँ पे टू हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, फिर वन से करेंगे तो फोर हो जाएगा, थ्री हो, वन हो जाएगा और थ्री हो जाएगा, और यहाँ पे आएगा आपका टू नाइन और सिक्स इलेवन और ये आपका two and two four six ten और ये आपका फोर हुआ। तो ये आता है आपका four zero one nine two into triple two zero इतने ग्राम। इसे मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ तो यहाँ देता हूँ आपको फोर जीरो वन नाइन टू और ट्रिपल टू जीरो। तो पहला तो जीरो ही हो गया, जीरो तो मैं बाद में लगा दूंगा, छोड़ दीजिए, टू से करिए तो टू टू जा फोर और टू टू जा फोर, टू नाइन जा एटीन और टू वन जा टू, ये थ्री हो जाएगा, फिर जीरो है और फिर ये आपका टू फोर जा एट, यानी कि फोर एट थ्री जीरो एट, फिर से आपका फोर एट थ्री जीरो एट, देखिए कितना आता है, ये आता है फोर और ये आपका ट्वेल्व, और इधर देखेंगे तो ये आपका आ जाएगा थ्री और एट इलेवन एंड फोर फिफ्टीन सिक्सटीन, और यहाँ पर आपका नाइन थ्री ट्वेल्व और इधर आपका नाइन थ्री फिर से ट्वेल्व और यहाँ आपका एट नाइन हो जाएगा, यहाँ पर ये नाइन हो गया और ये आपका एट हो गया। ये हमारी वैल्यू आई eight nine two two six two four, ये वैल्यू आई है आपकी टोटल eight nine eight nine two two six two four zero. और एक बात ध्यान रखेंगे, ये जो three point one four into one twenty eight हमने मल्टीप्लाई किया था, इसमें यहाँ पे डेसिमल है, तो अब ध्यान दें ये जो ये डेसिमल है इसको मैं टू यहाँ पर टू पॉइंट के बाद रखूँगा तो यहाँ ये डेसिमल आ जाएगा। ये आपका ग्राम था और यदि मैं इसको किलोग्राम में बदलूँ तो eight nine two two six two point four divided by thousand, ये आपका किलोग्राम हो जाएगा, यानी one two three one two three, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी, ये डेसिमल यहाँ से उठ के यहाँ चला जाएगा, तो वैल्यू आएगी आपकी eight ninety two point two six K G. तो स्टूडेंट ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स था। ये यहाँ पे देखें ना, ये थ्री पॉइंट वन फोर था तो यहाँ पर पॉइंट नाइन टू था, ये पॉइंट नाइन टू, इसे जब मल्टीप्लाई करें तो डेसिमल आ जाएगा यहाँ पर, और इस ग्राम को फर्दर किलोग्राम में कन्वर्ट के लिए थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो ये डेसिमल यहाँ से यहाँ मूव हो जाएगा। तो इस तरह से आप देखेंगे ये वैल्यू आएगी आपकी eight ninety two point two six K G. अभी हम देखते हैं question number seven. A solid consist of right circular cone of height one twenty centimetre, radius sixty centimetre, standing on a hemisphere. Okay, it is placed upright in a right circular cylinder full of water so that it touch the bottom. Find the volume of water left in the cylinder if the radius of the cylinder is 60 centimeter and height is one to one eighty centimeter. ये क्वेश्चन नंबर सेवन हम स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको एक सॉलिड दिया गया है, वो सॉलिड के बारे में सोचते हैं। वहाँ पर एक हेमिस्फीयर दिया है और उसके ऊपर एक कोन दिया हुआ है, उनका कंबाइंड वॉल्यूम निकाल लेंगे। उसके बाद उसको एक भरे हुए सिलेंडर के अंदर यहाँ दिया है find the volume of water left. हाँ, पानी के भरे हुए सिलेंडर, पहले मैं सिलेंडर बना लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर इसका जो रेडियस है सिलेंडर का, ये दिया है उन्होंने 60 रेडियस है, रेडियस है। तो यहाँ आर इक्वल टू 60 सेंटीमीटर में है और हाइट जो है ये आपको 180, ये भी सेंटीमीटर में दिया हुआ है। अब यहाँ पर एक उन्होंने और एक सॉलिड मेंशन किया है जो इस तरह से है, कुछ हेमिस्फीयर, इसके ऊपर एक कोन, और इसका भी जो रेडियस है वो आपको 60 दिया हुआ है, और जो हाइट ऑफ कोनिकल पोर्शन ये जो यहाँ तक की है ये आपको 120 दी है। अब ज़रा सोचो यदि रेडियस 60 है तो ये कितना होगा, ये भी 60 होगा, यानी इसकी जो टोटल हाइट है वो कितनी हो जाएगी, 180 सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसकी हाइट 180 और डायमीटर कितना 60, इसको उठा करके उसने बोला ये पूरा पानी से फिल्ड था क्या, सिलेंडर, और अब इसको सॉलिड को उठा करके उन्होंने इसके अंदर रख दिया। तो जब ये सॉलिड इसके अंदर आ जाएगा तो अपने वॉल्यूम के इक्वल पानी को डिस्प्लेस करेगा। रिमेनिंग अमाउंट ऑफ वाटर कितना बचा ये बताया। तो ये आपका सॉलिड है और ये सॉलिड हमने इसके अंदर रख दिया। जब अंदर रख देंगे तो बाकी वाटर कितना बचा, हम लिखेंगे सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, वाटर उसके बराबर है, तो हम लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ वाटर, लिखना चाहिए मैं volume of water in cylinder that equal to pi R square H, और ये कितना हो जाएगा पाई 60 का स्क्वायर इंटू 180, इतने सेंटीमीटर क्यूब। अब इसके बाद है वॉल्यूम ऑफ सॉलिड जो दिया गया है that's equal to volume of hemisphere plus volume of cone. ये कितना बनने वाला है, ये two by three, two by three pi R cube, ये तो हेमिस्फीयर का हो गया, प्लस और ये होगा one by three pi R square H, यानी टू बाई थ्री पाई, और ये कितना वैल्यू होगा 60 का स्क्वायर क्यूब, ये वाला हो गया, plus one by three pi, और ये 60 का स्क्वायर इंटू एच कितना है 120, यानी अब लिख सकते हैं ये जगह पाई बाई थ्री इंटू 60 का स्क्वायर, कॉमन ले लेता हूँ मैं यहाँ पर, यहाँ बचेगा two into sixty plus pi by three sixty का स्क्वायर प्लस वन ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा पाई बाई थ्री सिक्सटी का स्क्वायर इंटू वन ट्वेंटी, ये हो गया वन ट्वेंटी ही ये, तो इंटू टू फोर्टी। अब हम लिखेंगे यहाँ पर volume of water left in cylinder कितना हो जाएगा, दैट्स इक्वल टू, अब इसका नाम मैं रखता हूँ वॉल्यूम टू, इसका नाम रखता हूँ वॉल्यूम वन, तो V one minus V two. Total कितना था, ये था पाई इंटू सिक्सटी का स्क्वायर इंटू वन एट्टी माइनस, और ये होगा आपका, इसे कैंसिल कर देता हूँ देखो यहाँ पे टू फोर्टी को, तो कितना चला जाएगा एट्टी, तो ये जाएगा पाई और ये सिक्सटी का स्क्वायर इंटू एट्टी और माइनस पाई सिक्सटी का स्क्वायर इंटू एट्टी, ये वैल्यू हमने यहाँ रख दी। V one minus V two, V two की वैल्यू ये रही और वी वन की वैल्यू ये रही, इतने सेंटीमीटर क्यूब था यहाँ पे। तो ये हुआ पाई इंटू सिक्सटी का स्क्वायर, पाई इंटू सिक्सटी का स्क्वायर, ये कॉमन हो गया, ये वन एट्टी माइनस एट्टी यानी कि पाई इंटू सिक्सटी का स्क्वायर इंटू हंड्रेड। समझ में आया होगा मेरे ख्याल से तो। और इतने हुआ आपका सेंटीमीटर क्यूब। और अभी आप देखेंगे यहाँ पर आपका आएगा पाई की वैल्यू क्या दी है इन्होंने, ये यहाँ पे दी नहीं है, इसका मतलब ट्वेंटी टू बाई सेवन लेनी पड़ेगी। तो तो यहाँ थ्री पॉइंट वन फोर ये रखते तो आसानी से आता आंसर, बट दी नहीं तो मैं ट्वेंटी टू बाई सेवन ही यूज करूँगा। Twenty two by seven into sixty into sixty, three six zero zero हो जाएगा और इंटू हंड्रेड, तो twenty two by seven into three six zero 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 zero. और आगे बढ़ता हूँ तो सेवन टू थर्टी सिक्स और ट्वेंटी टू को मल्टीप्लाई करूँ तो ये सेवन टू सेवन टू, तो टू नाइन सेवन, तो ये बचता है सेवन नाइन टू, और इधर आएगा one two three four zero divided by seven. और जब मैं इसको सोल्ड करूँगा तो it should be equal to, यहाँ पे मैं इसकी वैल्यू दे रहा हूँ, it should be equal to seven one जा सेवन, और फिर आएगा आपका सेवन वन जा सेवन, यहाँ लेता हूँ सेवन वन जा सेवन, उसके बाद आपका फिर से बचा नाइन, सेवन वन जा सेवन, फिर टू बचा ये ट्वेंटी टू हो जाएगा, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, वन बचा टेन हो जाएगा, ये टेन हो गया, तो सेवन वन जा सेवन, थ्री बचा ट्वेंटी एट हो गया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट चला जाएगा। फिर उसके बाद फिर से टेन आपका जीरो आगे बढ़ाएंगे तो ट्वेंटी, तो सेवन ये लगभग थ्री जीरो ऐसे हो जाएगा। और अभी हम लोग इसको, ये किसमें आया आपका, आपका ये आया सेंटीमीटर क्यूब में। यदि मैं मीटर क्यूब में लाऊं तो इसको hundred into hundred into hundred से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका one two three four five six, one two three four five six, यहाँ डेसिमल चला जाएगा। One point one three, one point one three one four three zero इतने मीटर क्यूब। तो अप्रोक्सीमेट लिख देता हूँ इसको मैं one point one three one metre cube. तो स्टूडेंट ये था आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। अभी हम क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे और यहाँ दिया उन्होंने spherical glass vessel has a cylindrical neck eight centimetre long, twenty, uh, two centimetre diameter. The diameter of the spherical part eight point five. By measuring the amount of water in ho-, it hold, a child find its volume to be three forty-five centimeter cube. Check whether the answer is correct taking above the above edge inside measurement. Pi की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर लेके सोल्व करना है। तो आपको पता है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? हंड्रेड। तो सेंटीमीटर को वन बाई हंड्रेड मीटर लिख सकते हैं। तो सेंटीमीटर क्यूब को centimetre into centimetre into centimetre लिखेंगे तो one by hundred metre, one by hundred metre, one by hundred metre. तो कन्वर्ट करने के लिए कभी भी यदि सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करेंगे तो हंड्रेड हंड्रेड से दो बार मल्टीप्लाई, अ, डिवाइड करेंगे और क्यूब के लिए थ्री टाइम मल्टीप्लाई, अ, डिवाइड करेंगे, मतलब डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे। आइए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। यहाँ पर उन्होंने दिया है ग्लास विसल, ये आपका नीचे का पोर्शन दिखाया जो कि स्फेरिकल है और ऊपर यहाँ पे उन्होंने नेक लगाई हुई है, इस तरह से कुछ प्रॉब्लम दिया हुआ है। और यहाँ पर रेडियस कैपिटल आर कर देता हूँ, इसके लिए मैं स्मॉल are कर देता हूँ रेडियस, और ये हाइट आपको दी हुई है। देखो डायमीटर क्या क्या दिया हुआ है, आपका डायमेंशन क्या क्या दिया हुआ है। यहाँ पर cylindrical neck eight centimetre long, eight centimetre long, two centimetre diameter, radius कितना हो गया आपका आर इक्वल टू वन centimetre, क्योंकि टू आर की value D by two, two by two, one centimetre. आगे बढ़ते हैं भाई, अभी स्फेरिकल पार्ट जो है उसका डायमीटर दिया है 8.5। अब इसका डायमीटर दिया तो यहाँ पर भी r equal to D by two हो जाएगा इस पार्ट में स्फेरिकल पोर्शन के लिए, तो ये हो जाएगा 8.5 बाई टू। जिसे हम 8.5 को हम डेसिमल नीचे ले आए, डेसिमल हटा के जीरो लग जाएगा, 85 बाई ट्वेंटी हो जाएगा। चलो आगे करना शुरू करते हैं। अब उसने बोला है कि इसका जो वॉल्यूम फाइंड किया by measuring the amount of water it hold, a child find it in centimetre cube, centimetre cube में दिया हुआ है। तो volume of water holded by the vessel ये कितना हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा pi four by three pi r cube V one plus V two equal to V one plus V two. तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ऊपर वाला पाई आर स्क्वायर एच, ये आएगा आपका four by three into pi, और ये कितना होगा eighty five by twenty into eighty five by twenty into eighty five by twenty, और ये होगा पाई इंटू वन का स्क्वायर इंटू एट। तो ध्यान से देखो यहाँ पर हम इसे ले सकते हैं फोर बाई, यहाँ पे हम काटेंगे टू से, ये टेन हो जाएगा, इधर आपका क्या बचा टू, इस टू से फिर से काट दो, ये भी टेन हो गया। और अभी हम लोग इसको भी टेन बनाते हैं, पर यहाँ है नहीं हमारे पास, चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। तो ये हो जाएगा आपका eighty five into eighty five into eighty five divided by, और नीचे आएगा आपका टू थाउजेंड प्लस, और ये हो जाएगा आपका एट पाई। चलिए पाई कॉमन ले लेंगे, तो इधर होगा आपका eighty five into eighty five into eighty five by two thousand plus eight, और ये होगा पाई इंटू, यहाँ कर देना eighty five plus eighty five into है ये एटी फाइव, और यहाँ प्लस में होगा आपका टू एट जा sixteen thousand whole divided by two thousand. आइए कैलकुलेशन करते हैं। अब एटी फाइव एटी फाइव को ये वैल्यू भी हम रख लेते हैं थ्री पॉइंट वन फोर। अब एटी फाइव सिर्फ कैलकुलेशन पार्ट ज़्यादा है इसमें और कुछ नहीं है। एटी फाइव एटी फाइव को मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा आपका फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, फाइव एट या फोर्टी, फोर्टी टू हो जाएगा। और फिर से हम एट से करेंगे तो एट फाइव या फोर्टी और एट एट या सिक्सटी फोर, ये सिक्सटी एट हो जाएगा। तो ये फाइव, ये टू, ये ट्वेल्व और ये सेवन। तो अभी तक कितना हुआ आपका एटी फाइव, एटी फाइव को किया हमने, दो को कर लिया। अब तीसरे को करते हैं इसमें फिर से, तो एटी फाइव से फिर से मल्टीप्लाई कर दो, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, फाइव टू या टेन, ये टू हो गया, फाइव टू या टेन और वन इलेवन हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव में टू कैरी ऑन था, फाइव टू जा टेन, टू आर ट्वेल्व हो गया, और फाइव टू जा टेन और वन यहाँ आपका कैरी ऑन वन इलेवन हो गया। फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, ये थर्टी सिक्स हो गया। एट फाइव जा फोर्टी, एट टू जा सिक्सटीन एंड फोर ट्वेंटी, और टू कैरी ऑन अभी भी है, और एट टू जा सिक्सटीन, ये एटीन हो जाएगा, और अभी आपका वन कैरी ऑन है, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, ये फिफ्टी सेवन हो गया, और फाइव टू वन ये फोर्टीन, फोर्टीन और इसके बाद आपका हो जाएगा इलेवन और ये सिक्स। अब यहाँ पे देखिए ये जो हमारा eighty five into eighty five into eighty five ये वैल्यू मेरे को मिल गई। कितनी आई ये वैल्यू? ये ये अमाउंट आ गया। अब एक चीज़ नोटिस करना है, यहाँ पे हमने थ्री छोड़ दिया गलती से, तो इस थ्री को यदि मैं आगे ले लूँ तो ये हो जाएगा कितना, थ्री इंटू टू, तो ये सिक्स थाउजेंड हो जाएगा टू थाउजेंड की जगह। और यदि सिक्स थाउजेंड है तो सिक्स एट जा फोर्टी एट, तो ये फोर्टी एट थाउजेंड हो जाएगा। अब फोर्टी एट थाउजेंड को मैं इसमें ऐड करता हूँ तो फोर एट जीरो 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 आ जाएगा, और यहाँ पर ये डिवाइडेड बाई यहाँ पर सिक्स थाउजेंड रहेगा, ध्यान रखना आपको। तो अभी ये कितना हो जाएगा, ये फाइव हो गया, टू हो गया, वन हो गया, ट्वेल्व हो गया, और यहाँ पर आपका फाइव वन सिक्स और ये सिक्स हो गया। अब जो वैल्यू हमारी आई है इसको मैं थ्री पॉइंट वन फोर से मल्टीप्लाई करना बाकी है। अभी कैलकुलेशन पार्ट बहुत है, one point three point one four. आइए मल्टीप्लाई करते हैं, तो फोर फाइव या ट्वेंटी, फोर टू जा एट, ये आपका टेन हो जाएगा, फिर फोर वन जा फोर, फिर फोर टू जा एट हो जाएगा, फिर फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, ये ट्वेंटी फोर ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। आइए वन से करते हैं, ये फाइव होगा, टू होगा, वन होगा, टू होगा, सिक्स होगा, सिक्स होगा। थ्री से करते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री टू जा सिक्स, ये सेवन हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री है, थ्री टू जा सिक्स है, थ्री सिक्स जा एटीन है, और ये एटीन एंड वन नाइनटीन हो जाएगा। तो आइए इसको ऐड करते हैं। तो अभी चेक कर लेते हैं, ये फोर फाइव जा ट्वेंटी, फोर टू जा एट, टू टेन हो गया, फोर वन जा फोर वन, ये फाइव हो जाएगा। इधर आपका फोर टू जा एट, फोर सिक्स जा twenty four, twenty six, one से तो sixty two one two five, sixty two one two five, three से कर लेते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री टू जा सेवन हो जाएगा, यहाँ पर वन ऐड कर गया, यहाँ पर थ्री वन जा थ्री आ गया, थ्री टू जा सिक्स और थ्री सिक्स जा एटीन और वन नाइनटीन। ठीक है, चलिए ये हो जाएगा आपका जीरो फाइव, ये टू हो जाएगा, और यहाँ पे आपका eight eight sixteen one seventeen हो जाएगा। इधर आ जाओ आप लोग, ये आपका फोर टू टेन हो जाएगा। अभी यहाँ पर भी आपका एटीन वन नाइनटीन हो जाएगा, और यहाँ पर आपका एट और टू टेन सिक्सटीन सेवनटीन हो जाएगा, और यहाँ पे ट्वेंटी। तो देखो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी, यहाँ पर टू पॉइंट के बाद डेसिमल डालो तो ये हुआ two zero seven nine zero seven two point five divided by six thousand, जिसको मैं लिख सकता हूँ सिक्स इंटू थाउजेंड। तो अब मैं सिक्स से डिवाइड करता हूँ इसको, two zero seven nine zero seven two point five को डिवाइड करते हैं सिक्स से, तो सिक्स थ्री जा एटीन, आइए आगे बढ़ते हैं, यहाँ टू सेवन सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, यहाँ पर बचा आपका कितना थ्री, थ्री के आगे नाइन आ जाएगा, और अभी भी आपका आएगा सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, यहाँ पे आपका थ्री हुआ, थ्री के आगे जीरो, सिक्स फाइव जा थर्टी, इधर सेवन आया, सिक्स वन जा सिक्स, वन इधर टू आया, अब सिक्स टू जा ट्वेल्व, फिर आपका फाइव आया, तो डेसिमल यहाँ ले जाएंगे, सिक्स वन जा ऐसा कुछ लग लेते हैं, यहाँ वैल्यू आएगी आपकी three four six five one two point one divided by one thousand, और ये वैल्यू आती है तीन जीरो काट दो, तीन पॉइंट डेसिमल को यहाँ पर शिफ्ट कर दो, तो three forty six point five one two one ऐसा का ऐसा कुछ आंसर आएगा। ये आपका इतने सेंटीमीटर क्यूब। अब जो क्वेश्चन में दिया हुआ आंसर है वो है आपका थ्री फोर्टी फाइव, तो स्टूडेंट का जो आंसर आया था वो था आपका थ्री फोर्टी फाइव, तो यानी कि जो उसने दिया है the child find the value of volume three forty five centimetre cube, तो ये हमारा थ्री फोर्टी सिक्स, तो हम लिखेंगे it is not equal to, it is not equal to three forty five centimetre cube, therefore हम लिखेंगे answer is not correct, child answer is not correct. तो इस तरह से आप देखेंगे ये आपका एट्थ क्वेश्चन का सॉल्यूशन था, और ये इस तरह आपका एक्सरसाइज 13.2 कंप्लीट होती है। स्टूडेंट आप इसको अच्छे से रिवाइज करेंगे और हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। Take care.